हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? हैप्पी दशहरा टू ऑल। और एक बहुत बड़ी जो बच्चों के अंदर एंजाइटी है, सर Date sheet कब आएगी, सर पेपर कैसे होंगे, आज के इस वीडियो के अंदर मैं तुम्हें सारे अपडेट और क्लास सारे फैक्ट बताऊंगा और सारी की सारी इंफॉर्मेशन दूंगा जो आप सबके Term 1 के रिलेटेड है, चाहे वो क्लास टेंथ के बच्चे हो चाहे क्लास 12th के बच्चे हो, Term 1 के रिगार्डिंग। बेटा लेकिन मैं आप सबसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, हम सब लोग उन चीजों पर उतना फोकस क्यों करते हैं जो कम काम का है और उन पर हम लोग क्लास फोकस नहीं करते जो ज्यादा काम का है। इस टाइम पे आप सब लोग इधर उधर की बात करने से बेहतर है Date sheet क्या ऐसा हो सकता है कि आपको पता ना चले? अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन दबा रखा है, तो जैसे Date sheet आएगी सबसे पहले आपको क्लास नोटिफिकेशन आ जाएगा, डोंट वरी। लेकिन अभी फाइनल Date sheet नहीं आई है, लेकिन एग्जामिनेशन जो है वो क्लास 15 नवंबर से शुरू हो जाएंगे और आपके जो मेन सब्जेक्ट के एग्जामिनेशन होंगे वो मान लो क्लास हफ्ता 9 दिन के बाद, यानी कि आपका 24 नवंबर से शुरू हो जाएंगे। तो तुम्हारा ध्यान इस चीज पे नहीं होना चाहिए कि बार बार Date sheet के पीछे परेशान रहो। तुम्हारा ध्यान होना चाहिए कि जस्ट 1 मंथ 30 डेज बचा हुआ है, तो क्या मेरी पूरी प्रिपरेशन है, क्योंकि ये पेपर सीबीएसई की तरफ से हो रहा है, कोई स्कूल का यूटी या प्री बोर्ड या कोई स्कूल का हाफ ईयरली मिड टर्म बिल्कुल भी नहीं है। ये बिल्कुल बोर्ड है और आपके परसेंटेज को बहुत बुरा असर पड़ जाएगा अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं करी तो। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, चीजें हो गई आसान, पहले तुम्हें पूरा सिलेबस करना था, अब आधा करो आधा भूल जाओ, फिर बाकी आधा करो आधा भूल जाओ। तो अब यार मौका है और मैं स्ट्रेटेजी लेके आने वाला हूं Date sheet के साथ। और यकीन मानो जो उसने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, कुछ भी बिल्कुल जीरो, बड़ी बात नहीं बोल रहा हूं, जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा और जिसने क्लास थोड़ा बहुत पढ़ रखा है, बहुत कुछ पढ़ रखा है, उन सबके लिए प्रॉपर स्ट्रेटेजी लेके आऊंगा, सबके हिसाब से काम करेंगे ताकि 40 से 40 नंबर आ सके। बट फिलहाल अपडेट के लिए अगर आप आए हो मेरी वीडियो में तो मैं आपको कुछ अपडेट बताना चाहता हूं जो तुम्हारे काम की है, थोड़ा ध्यान रखना। लेकिन मेन मुद्दा अपडेट का नहीं, मेन मुद्दा है प्रिपरेशन का। अगर आप चाहते हो स्ट्रेटेजी किस सब्जेक्ट की, कॉमेंट करो पहले अकाउंट को बीएसटी, मैं आपको स्ट्रेटेजी बना के दूंगा। और हाँ, रिवीजन सीरीज भी आने वाला है, Date sheet के साथ रिवीजन सीरीज आएगा, जहां पे डेली बेसिस पे मैं तुम्हें कुछ ना कुछ रिवीजन कराऊंगा और अकाउंट इको बीएसटी तीनों सब्जेक्ट का कंप्लीट रिवीजन शॉर्टकट ट्रिक्स के साथ मैं तुम्हारा खत्म कराऊंगा। फिर MCQ सीरीज भी आएगा और मिक्स MCQ सीरीज और देन क्लास लास्ट में आपके मॉक टेस्ट यानी कि गेस पेपर, जहां पे पेपर देने से पहले ही आप यहां पे पूरी पेपर देके जा चुके होगे, वहां पेपर देने से 4 दिन पहले यहां पे आप पेपर दे रहे होगे एग्जैक्टली हमारे चैनल पे पूरा का पूरा क्लास ऑप्शन क्वेश्चन के साथ, और आपके मार्क्स भी बताऊंगा क्लास के कितने नंबर आएंगे। तो बस जुड़े रहना क्लास, बहुत सारी चीजों पर मैं रिसर्च कर रहा हूं, काम कर रहा हूं ताकि आपको बेटर कंटेंट दे सकूं। बस इंफॉर्मेशन इतनी सी है कि पेपर 90 मिनट का होगा, पहले भी जानते थे आप, एमसीक्यू होगा, पूरा का पूरा ओएमआर शीट पे बेस होगा, assertion, reason, true false, case based question, ये सारी चीजों की इवन मैच द फॉलोइंग. रिजल्ट आपका अगले दिन ही मिल जाएगा। सबसे बड़ा इवोल्यूशन क्लास ये हो गया, सबसे बड़ा चेंज कि आपको अगले दिन ही आपका रिजल्ट मिल जाएगा कि आपके मार्क्स कितने आए, और यही आपके फाइनल एग्जामिनेशन में 50% कंट्रीब्यूट करेगा। तो बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करो, और अभी भी हो सकता है पूरा सिलेबस नहीं है, आप लोग हर साल बच्चे पंद्रह दिन, तीस दिन, पैंतालीस दिन, दो महीने पहले पूरा syllabus पढ़ के जाते थे। अभी तो मैं आधा syllabus पढ़ना है, थर्टी डेज से ज्यादा है, तो यार सोचो मत, टाइम वेस्ट मत करो, लग जाओ काम पे। प्लेलिस्ट है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अकाउंट इको बीएसटी, इको बीएसटी कुछ नहीं है कि हफ्ते का खेल है, बाकी पंद्रह दिन ACCOUNTS पे लगा तो खत्म कर दो। एग्जाम जो है पंद्रह नवंबर शुरू होगा, मेन सब्जेक्ट चौबीस नवंबर से। और बोला गया टाइम जो है वो ग्यारह तीस से एक, यानी दोपहर में। बाकी सभी क्लासेस जो चलेंगी वो बच्चों की आठवीं, सातवीं, छठी, नौवीं और ग्यारहवीं की, वो साढ़े ग्यारह तक ही चलेंगी। साढ़े ग्यारह बजे आपसे एक बजे तक आपको पेपर मिलेगा, आपको रफ शीट मिलेगी, आपको क्वेश्चन पेपर और ओएमआर शीट भी मिलेगा। बस आपको एक पेन लेके जाना पड़ेगा। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों बच्चों के लिए है। सबमिट ओएमआर शीट करेंगे कंट्रोल रूम में स्कूल वाले क्लास, यानी जिस भी सेंटर में आपका पेपर है वहां पे एक तीस तक, और इवैल्यूएशन का प्रोसेस चलेगा एक तीस से लेकर पांच बजे तक सेम डे पे। और ये शीट्स जो है ओएमआर शीट वो अपलोड किया जाएगा सीबीएसई के पोर्टल पे, जहां पे बाकी वेरिफिकेशन भी हो सके। और एक बच्चे एक रूम में सिर्फ बारह बच्चे ही रहेंगे और सीबीएसई के ऑब्जर्वर भी वहां पे होंगे, यानी कि एक्सटर्नल बैठा होगा वहां पे आपकी एक्टिविटी को ऑब्जर्व करने के लिए, और अलग अलग सेट भी आएगा। तो अगर आपने सोचा कि भैया बता दे छठे का कौन सा है, ऐसे इशारा कर दियो वन है तो, टू है तो ऐसे इशारा कर दियो, थ्री हो तो ऐसे कर दियो, इशारा मैं समझ जाऊंगा। बच्चे कई बार जुगाड़ करके चलते हैं, बस तू इशारा कर दियो, बस तू इशारा कर दियो, कौन सा है चार में से उंगली दिखा दियो मुझे, या कुछ भी इशारा कर दियो, ऐसा ऐसा करके कुछ ना कुछ कर दियो। बड़ा ये काम नहीं चलेगा क्योंकि क्वेश्चन के नंबर होंगे चेंज, ठीक है। तो थोड़ा यार दूसरों पर डिपेंड मत रहना, खुद पे डिपेंड रहना, मेहनत कर लो अभी से, उसी से क्लास हो पाएगा। ओके, बाकी जो ओएमआर शीट है, क्वेश्चन पेपर है, वो क्लाउड पे अपलोड किया जाएगा। मतलब सीबीएसई जो है वो इंटरनेट से, इंटरनेट का एक्सेस दे देगा क्लास स्कूल वालों को, वो क्लास सेंटर से वो लोग निकाल लेंगे, डाउनलोड करके आप लोगों को दे देंगे। बट स्कूल का जो सिस्टम है, प्रिंटिंग सिस्टम, प्रिंटर कैसा है क्या नहीं, उस पर भी डिपेंड करेगा। कई बार प्रिंटर ही घटिया रहता है स्कूल वालों का, पता चला प्रिंट ही अच्छे से नहीं निकल रहा, कुछ गलत प्रिंट निकल गया, ऐसी समस्या देखने को मिली थी जब कंपार्टमेंट का पेपर हुआ तभी। तो फाइनल जो Date sheet आएगी आपकी सब्जेक्ट वाइज Date sheet, वो अठारह अक्टूबर को आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार, अठारह अक्टूबर को सबसे पहले Date sheet बताऊंगा आपको कि किस सब्जेक्ट का पेपर कब होगा। सिर्फ Date sheet नहीं बताऊंगा आपको, आपकी कॉमर्स के ACCOUNTS इको बीएसटी की प्रिपरेशन भी कराऊंगा। तो मेरी तरफ से क्लास आप सबको ऑल द बेस्ट। आज का दिन कर लो क्लास, आज की शाम एंजॉय कर रहे होगे, अच्छी बात है, लेकिन आप कोशिश करो कि फ्रॉम टुमारो, कल से मैंने स्ट्रेटजी ऑलरेडी आपको बना के दे दी है, वन मंथ की और स्ट्रेटजी लेके आऊंगा। जो लोग काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं, उनका रिजल्ट आएगा भी, लेकिन जो क्लास अभी वेट कर रहे हो प्लीज यार थोड़ा सा पढ़ाई करना चालू कर दो, कर सकते हो आप, कोशिश तो करो, एक चैप्टर तो करके देखो। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्लास, तो take care, bye bye. Channel को सब्सक्राइब करना और शेयर कर देना इस इन्फॉर्मेशन को अपने सारे दोस्तों के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और एक बात और बता देता हूँ कि ओएमआर शीट कैसा होता है, मैं उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, देख लेना। बाकी इस तरह से चार गोला लगा लगा रहेगा, आपको फिल करना है बस, ए बी सी डी, मान लो बी करेक्ट है, आपने ऐसे बी को अच्छे से हाईलाइट कर, बचपन में आपने खूब केयर कर रखा होगा। तो बस अगर मान लो कभी कुछ गलत भी हो गया तो नीचे ही क्लास आपको ऑप्शन रहेगा। मान लो सी सही था, आपको पता चला यार सी सही था, मैंने गलती से बी पे कर दिया, और सीबीएसई ऑप्शन ये इसलिए दे रहा है क्योंकि क्लास ये नया नया है, नहीं तो ये ऑप्शन जल्दी मिलता नहीं है, तो आप सी पे कर देना टिक और क्लास यहाँ पे लिख देना ऑप्शन सी। तो यानी कि जो ऑप्शन गलत है क्लास उसे काट के सही भी लगा सकते हो, तो घबराने वाली बात नहीं है। और स्कूल वालों से बोलो, स्कूल वालों से बोलो सर हमारे पेपर ओएमआर शीट पे ही लीजिए, ओएमआर शीट कोई ज़्यादा महंगी नहीं आती, नॉर्मली किसी बुक शॉप पे जाओगे बोलोगे ओ एम आर शीट की एक बंडल दे दो तो एक बुकलेट जैसी आती है O M R sheet competitive examination के लिए, उसे भर भर के खुद पेपर बनाया करो, मजा भी आएगा और क्लास एग्जामिनेशन में टाइम बचेगा। एक्चुअली पाँच दस मिनट बच जा, बच जाएंगे अगर आपकी ओ एम आर शीट में प्रैक्टिस अच्छी हुई तो। सो अभी जाके आप ओ एम आर शीट जो है परचेस कर लेना, किसी शॉप से लेना, ऑनलाइन मत ऑर्डर करना, महंगा मिलेगा क्योंकि छोटी सी चीज डिलीवरी में चार्ज लग जाएगा। बाकी आपकी मर्जी, जैसा लेना ले लो, बट प्लीज लाइक कर दो वीडियो को क्लास और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दो। कमेंट करके बताओ क्लास कैसा लगा इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वेट करो, Date sheet का जल्दी बताऊंगा।